नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो पे हम लोग द्विघात समीकरण पे आधारित कुछ प्रश्नों का हल करना सीखें। दो क्रमागत विषम संख्याओं का गुणनफल तिरसठ है। द्विघात समीकरण का प्रयोग करके संख्याएँ ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे जो बातें हमसे बताई गई हैं, वो पहली बात है कि क्रमागत। क्रमागत का आशय ये हुआ कि एक के बाद एक जो आए गिनती में, जैसे एक और दो क्रमागत हो गए, दो या तीन क्रमागत हो गए। विषम संख्याएँ का गुणनफल तिरसठ है। और चूँकि यहाँ पे प्रश्न में विषम संख्याएँ कही गई हैं तो अर्थात विषम संख्याएँ क्रमागत क्या हो जाएँगी, जैसे एक, तीन और पाँच। उदाहरण के लिए मैंने आपको बताया कि एक, तीन और पाँच जो है वो क्रमागत विषम संख्याएँ हैं, आगे सात और नौ इस तरीके से आप ले सकते हैं। तो अगर मैं कहूँ कि मेरे पास एक विषम संख्या x है तो क्रमागत विषम संख्या इसके बाद मिल जाएगी x प्लस दो। जैसे आप देख सकते हैं कि एक के बाद हमें तीन मिला तो इनमें अंतर है दो का। उसी प्रकार अगर x लिया तो दूसरी संख्या हो जाएगी x प्लस दो। और प्रश्न में कहा गया है कि दो क्रमागत विषम संख्याओं का गुणनफल गुणनफल तिरसठ है। गुणनफल हमने यहाँ पे लिया जिसका जो मान है वो तिरसठ आ रहा है। अगर हम ये गुणनफल यहाँ पे करें तो हमें मिलेगा एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स और ये बराबर तिरसठ आ रहा है। अगर हम इस समीकरण में दोनों तरफ तिरसठ माइनस कर दें तो आप देखो यहाँ पे हमें मिल जाएगा माइनस तिरसठ और यहाँ आ जाएगा शून्य।
अब हमें क्या करना है? हमें इसको हल करना है और दो मूल निकालने हैं। और वही मूल जो है हमको बता देंगे कि हमारे क्रमागत विषम संख्याएँ क्या होंगी। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे लिए गुणन खंडन विधि आसान पड़ेगी तो मैं उसी का यहाँ पे प्रयोग कर लेती हूँ। तो मुझे गुणन खंडन विधि के अनुसार योग फल दो चाहिए दो संख्याओं का और गुणनफल माइनस तिरसठ चाहिए। अब क्योंकि गुणनफल एक ऋणात्मक संख्या आ रही है और योगफल सकारात्मक आ रहा है, आशय ये हुआ कि जो दोनों संख्याएँ हैं, उनके जो चिन्ह है वो विपरीत होंगे और उसमें से बड़ी संख्या जो होगी उसका चिन्ह प्लस है और जो छोटी संख्या है उसका चिन्ह माइनस है। तो अब हम वो दोनों संख्याएँ कैसे पाएँगे? हम जोड़े देख लेते हैं, जो कि गुणनफल दें हमें तिरसठ तो तिरसठ मिल सकता है तिरसठ गुना एक से, हमें तिरसठ मिल सकता है तीन गुना इक्कीस से, फिर हमें तिरसठ मिल सकता है सात गुना नौ से, और इसके बाद जो भी हमें गुणन खंडन के जो भी जोड़े मिलेंगे गुणनखंड के, वो अपने क्रम बदल के यही होंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर हम क्रम को ध्यान ना दें तो यही तीन जोड़े हमको मिलेंगे जो कि हमें गुणनफल तिरसठ दें। अब देखिए कि हमें कौन सा ऐसा जोड़ा है जिसमें योगफल प्लस दो मिल जाए और जो गुणनफल है वो माइनस तिरसठ हो। तो मेरे हिसाब से हम नौ और सात का प्रयोग कर सकते हैं और अगर हम प्लस नौ और माइनस सात लेंगे तो हमारे लिए ये यहाँ पे सार्थक बैठेगा। तो आइए इसका आगे का चरण लिख लें। तो एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स माइनस सात एक्स माइनस तिरसठ और बराबर शून्य हो जाएगा। अगर हम पहले दोनों ही पदों में से x उभयनिष्ठ निकाल लें तो x प्लस नौ आएगा, आखिरी दोनों पदों में से माइनस सात निकाल लें तो फिर से x प्लस नौ आएगा बराबर शून्य। अब आप देखिए आपके पास दो पद आ गए और इन दोनों पदों में से अगर हम x प्लस नौ जो है उभयनिष्ठ निकाल लें तो दूसरे पद में x माइनस सात आएगा बराबर शून्य। इसका आशय क्या हुआ कि या तो हमारे पास x प्लस नौ जो है वो शून्य है और अगर हम दोनों तरफ़ नौ को माइनस कर दें तो x बराबर माइनस नौ आ जाएगा। और दूसरा हमारे पास इसका अर्थ ये आया कि जो x माइनस सात है वो शून्य है, जिसका आशय ये हुआ कि अगर हम दोनों तरफ़ सात जोड़ दें तो x बराबर सात आ जाएगा। अब देखिए, आपके पास जो प्रश्न दिया गया था इसमें विषम संख्याएँ कही गई थी और विषम संख्याएँ जो होती हैं वो सिर्फ़ सकारात्मक होती हैं, तो इसलिए ये वाला तो उत्तर हमारे लिए यहाँ पे मान्य ही नहीं है। तो x बराबर सात हमारे पास एक संख्या आ गई और दूसरी संख्या हो जाएगी x प्लस दो, जो कि सात प्लस दो है यानी कि नौ।
तो दो क्रमागत विषम संख्याएँ जिनका गुणनफल तिरसठ है, वो सात और नौ होंगी। और ये जो बात है बिल्कुल सार्थक है। हमें पता है कि अगर हम सात गुना नौ करेंगे तो हमें तिरसठ मिलेगा और सात और नौ दोनों ही क्रमागत विषम संख्याएँ हैं तो यही हमारा उत्तर हो जाएगा। चलिए आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। दो संख्याओं का योगफल पंद्रह है। यदि उनके व्युत्क्रमों का योगफल तीन बटे दस है तो संख्याएँ ज्ञात कीजिए। यहाँ पे हमसे दो संख्याओं का योगफल पंद्रह कहा गया। तो यदि एक संख्या में x मान लूँ तो दूसरी संख्या हो जाएगी पंद्रह माइनस एक्स, क्योंकि हमें इन दोनों का योगफल करके पंद्रह चाहिए। आप देखिए x और पंद्रह माइनस एक्स को अगर हम जोड़ेंगे तो योगफल पंद्रह आ जाएगा। तो हमने क्या मान लिया कि दो संख्याएँ जिनका योगफल पंद्रह है वो है x और पंद्रह माइनस एक्स। यहाँ पे बात की गई है व्युत्क्रमों की। व्युत्क्रम मतलब रेसिप्रोकल। तो अगर आपके पास कोई संख्या x है तो उसका व्युत्क्रम हो जाएगा एक बटा x। तो यहाँ पे अगर हम इनके व्युत्क्रम लिखना चाहें तो आप भी बताइए क्या होगा। अगर आप ये प्रश्न मेरे साथ अपने नोटबुक में कर रहे हैं तो फिर व्युत्क्रम के लिए हम लिख लेंगे एक बटा एक्स और इसका व्युत्क्रम हो जाएगा एक बटा पंद्रह माइनस एक्स। और प्रश्न के अनुसार कहा गया है कि इनका जो योगफल है वो तीन बटा दस है। तो अब हमारे पास जो समीकरण है वो ये मिल गया। हमें संख्याएँ ज्ञात करनी है, इसका अर्थात है कि हमें x और पंद्रह माइनस एक्स का मान ज्ञात करना है। चलिए आइए इसको हल करने का प्रयास करें। तो सबसे पहले हम ऐसा करते हैं कि इनको एलसीएम ले लेते हैं और एलसीएम आ जाएगा दोनों का गुणनफल जो कि है x गुना पंद्रह माइनस एक्स, यहाँ पे आएगा पंद्रह माइनस एक्स और दूसरे में आएगा x और यहाँ आ जाएगा तीन बटा दस। अगर हम इसे और अच्छे से हल करने का प्रयास करें तो x पंद्रह माइनस एक्स प्लस एक्स और अगर हम यहाँ पे दस लेके आ जाएँ तो ये हो जाएगा तीन और ये पूरा यहाँ चला गया x और पंद्रह माइनस एक्स। और अगर हम इसे और आगे हल करें तो देखिए माइनस एक्स और प्लस एक्स यहाँ पे कट गया और पंद्रह गुना दस एक सौ पचास और यहाँ पे हमारे पास आएगा तीन एक्स और यहाँ पे है पंद्रह माइनस एक्स। अब आप देख सकते हो कि पूरे ही समीकरण में जो तीन है वो उभयनिष्ठ है, तो क्यों ना हम पूरे समीकरण को तीन से भाग दे दें। तो जिसका आशय ये हुआ कि पचास बराबर एक्स और पंद्रह माइनस एक्स का गुणनफल। इसको आगे और हल करने का आइए प्रयास करें। तो हमारे पास जो यहाँ पे समीकरण बन रहा है वो है पचास बराबर पंद्रह एक्स माइनस एक्स स्क्वायर। चलिए आइए दोनों तरफ एक्स स्क्वायर का योग कर लें तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर मिल जाएगा, परंतु अगर इस तरफ हम करेंगे तो दाईं तरफ ये कैंसिल हो जाएगा।
इसी प्रकार अगर हम 15x को दोनों तरफ़ क्या कर लें, सब्ट्रैक्ट कर लें तो देखिए क्या होगा। यहाँ पे हमें 15x मिल जाएगा और इस तरफ़ जो 15x था वो कैंसिल हो जाएगा। तो इस प्रकार हमारे पास दाहिनी ओर तो शून्य बच गया, परंतु हमें बाईं ओर एक द्विघात बहुपद मिल गया और क्योंकि शून्य के बराबर है तो द्विघात समीकरण मिल गया। गुणन खंडन विधि से आइए चलिए इसका हल करने का प्रयास करें। तो हमको दो ऐसी संख्याएँ चाहिए जिनका योगफल 50 हो और जिनका सॉरी जिसका गुणनफल 50 हो और जिनका योगफल माइनस पंद्रह हो। तो ऐसा देखने के लिए हम देख सकते हैं कि दोनों संख्याओं का गुणनफल जो है एक सकारात्मक संख्या है, अर्थात दोनों ही संख्याओं का जो चिन्ह है वो एक ही होगा, समान होगा। और क्योंकि इनका योगफल जो है वो एक नकारात्मक संख्या है, अर्थात दोनों ही संख्याएँ जो हैं वो नकारात्मक होंगी। और दो नकारात्मक संख्याओं का अगर हम गुणनफल देख रहे हैं तो योग फल भी जो है वो एक्चुअल में सम करके ही मिलता है। जैसे अगर हम 50 का जोड़ा 50 के जोड़े निकालें गुणन गुणन खंडन करके तो एक हो गया 50 गुना एक, फिर हो गया 25 गुना दो, फिर हो गया पाँच गुना दस, और फिर हम अगर आगे करेंगे तो हमें यही जोड़े मिलेंगे, मगर क्रम बदल जाएँगे तो उसकी आवश्यकता नहीं है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम माइनस पाँच और माइनस दस लेंगे तो हमको योगफल माइनस पंद्रह और गुणनफल पचास मिल जाएगा। तो चलिए आइए इसको यहाँ पे लग देते हैं। एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स माइनस दस एक्स प्लस पचास बराबर ज़ीरो हो जाएगा। पहले दोनों पदों में से x कॉमन है तो x माइनस पाँच बचेगा और आखिरी दोनों पदों में से माइनस दस कॉमन है तो फिर से x माइनस पाँच बचेगा बराबर शून्य। अब दो पद हमारे पास हैं और इनमें ही कॉमन या उभयनिष्ठ कह लें x माइनस पाँच है तो दूसरे पद में x माइनस दस और इन दोनों का गुणनफल शून्य हो गया। अगर दो पदों का गुणनफल शून्य है तो हद तो इसका आशय ये हुआ कि इन दोनों में से एक तो शून्य के बराबर है ही। तो x माइनस पाँच बराबर शून्य हो गया। अगर हम दोनों तरफ़ पाँच को योग कर दें तो x बराबर पाँच आ जाएगा और यहाँ पे अगर हम दोनों तरफ़ दस को योग कर दें तो x बराबर दस आ जाएगा। तो अगर हम यहाँ पे संख्याएँ निकालना चाहें, यानी अब हम बात कर रहे हैं एकदम अंतिम चरण की, उत्तर की बात कर रहे हैं तो अगर हमारे पास x का मान पाँच है तो दूसरी संख्या पंद्रह माइनस एक्स जो है वो दस हो जाएगी, और अगर हम x का मान दस कर लें तो दूसरी संख्या पंद्रह माइनस दस पाँच हो जाएगी। तो एक सारांश में, एक संक्षिप्त तरीके में से हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास जो दो संख्याएँ हैं वो पाँच और दस ही रहेंगी, जिनके व्युत्क्रमों का योगफल तीन बटे दस है और जिनका साधारण योगफल पंद्रह है। चलिए आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। एक आयताकार खेत का विकर्ण विकर्ण मतलब डायगोनल, उसकी छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो तो खेत की भुजाएँ ज्ञात कीजिए। तो ऐसा मान लेते हैं कि छोटी भुजा का मान जो है वो x मीटर है और प्रश्न के अनुसार ये कहा गया है कि विकर्ण जो है इसका वो छोटी भुजा से 60 मीटर ज़्यादा है तो 60 प्लस एक्स और जो बड़ी भुजा है वो 30 मीटर ज़्यादा है तो 30 प्लस एक्स और क्योंकि 30 प्लस एक्स है तो यहाँ पे भी हम लिख सकते हैं। आइए इस खेत को कुछ नाम दे लेते हैं और यहाँ पे हमें ज्ञात क्या करना है, खेत की भुजाओं का ज्ञात करना है, यानी हमें x का मान ढूंढना है, क्योंकि जब हम x का मान ढूंढ लेंगे तो हम 30 प्लस एक्स का भी मान ढूंढ लेंगे। अब अगर हम त्रिभुज ABC में देखें तो ये एक समकोण त्रिभुज है और इसलिए हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम का प्रयोग कर सकते हैं, जिसके अनुसार हमारे पास यहाँ पे 60 प्लस एक्स का स्क्वायर बराबर हो जाएगा 30 प्लस एक्स के स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर के, क्योंकि हमें मालूम है पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार जो सबसे बड़ी भुजा है उसका अगर हम वर्ग निकालें तो वो बाकी दोनों भुजाओं के वर्ग के योगफल के बराबर होता है। तो अब यहाँ पे हम जो है अभिव्यक्ति इस्तेमाल करेंगे, सूत्र इस्तेमाल करेंगे और उसके अनुसार हम लिख सकते हैं कि 60 का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर प्लस दो गुना साठ गुना एक्स बराबर हो जाएगा 30 का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर प्लस दो गुना तीस गुना एक्स, क्योंकि a प्लस बी का whole square a square plus b square plus two a भी होता है। चलिए आइए एक बार हम इसको हल करने का प्रयास करें और 60 का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो 3600 प्लस एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ बीस एक्स बराबर हो जाएगा 900 प्लस एक्स स्क्वायर प्लस साठ एक्स प्लस एक्स स्क्वायर के। तो आइए इसको आगे हल करना, आगे हल करने का प्रयास करें। तो यहाँ आ गया two x square plus sixty x plus nine hundred और अगर हम दोनों तरफ एक्स स्क्वायर को माइनस कर दें तो देखिए इस तरफ एक्स स्क्वायर माइनस हो गया और इस तरफ वाला एक्स स्क्वायर जो है वो कैंसिल हो जाएगा। इसी प्रकार अगर हम दोनों तरफ 120x को माइनस कर दें तो यहाँ वाला जो 120x है वो कैंसिल हो जाएगा। और अगर हम 3600 भी माइनस कर दें दोनों तरफ तो यहाँ पे 3600 भी कैंसिल होकर के हमें शून्य मिलेगा। और अर्थात हम कह सकते हैं कि टू एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का डिफरेंस यानी कि एक्स स्क्वायर फिर साठ एक्स और एक सौ बीस एक्स का अगर हम डिफरेंस यहाँ पे लेंगे तो हमें मिल जाएगा माइनस का 120 है और प्लस साठ तो यानी माइनस साठ एक्स और 900 और माइनस छत्तीस सौ करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस सत्ताईस सौ बराबर ज़ीरो के। तो आइए इसको थोड़ा सा और आसान तरीके से, सरल तरीके से लिख लें। तो एक्स स्क्वायर माइनस साठ एक्स माइनस सत्ताईस सौ बराबर शून्य होगा। और अगर हम इसका हल करने का सोच रहे हैं तो गुणन खंडन विधि भी प्रयोग कर सकते हैं और गुणन खंडन विधि के प्रयोग से हम ये देख सकते हैं कि सत्ताईस सौ के गुणन खंडन करने के लिए हमारे पास एक तरीका ये भी है कि हम नब्बे और तीस का गुणनफल निकाल लें और तो भी हमें सत्ताईस सौ मिलेगा। और नब्बे और तीस का योगफल हम माइनस साठ बना सकते हैं अगर हम माइनस नब्बे और प्लस तीस ले लें। तो जी हाँ, आप प्रश्न पे ध्यान दीजिए, ये था माइनस सत्ताईस सौ, तो इसलिए माइनस नब्बे और अगर हम तीस का गुणनफल निकालेंगे तो माइनस सत्ताईस सौ आएगा और माइनस नब्बे और प्लस तीस का योगफल निकालेंगे तो माइनस साठ आएगा। तो इसलिए हमारी दो उपरोक्त संख्याएँ जो हैं वो माइनस नब्बे और प्लस तीस हो गई। तो चलिए आइए हम यहाँ पे इसको रख देते हैं और यहाँ से हमारे पास देखिए पहले दोनों पदों में उभयनिष्ठ x है तो x माइनस नब्बे बचा और आखिरी दोनों पदों में तीस है तो फिर से x माइनस नब्बे बचा। अब हम इन दोनों ही पदों में से x माइनस नब्बे को उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं तो x प्लस तीस बचा और इसका गुणनफल शून्य आ गया। हमें मालूम है कि अगर दो पदों का गुणनफल शून्य है तो आशय ये है कि इन दोनों में से एक तो शून्य होगा ही। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास जो पहला पद है x माइनस नब्बे, अगर इसका मान हम शून्य कर दें और या फिर हम x प्लस तीस का मान शून्य कर दें, तो x माइनस नब्बे का अगर मान हम शून्य कर रहे हैं तो x बराबर नब्बे आएगा। और अगर यहाँ पे इस समीकरण में हम दोनों तरफ़ तीस सब्ट्रैक्ट कर दें, घटा दें, तो x बराबर माइनस तीस आएगा। क्योंकि हम यहाँ पे दूरी की बात कर रहे हैं या फिर हम कह लें कि माप जो है उसकी बात कर रहे हैं, उसके नाप की बात कर रहे हैं, तो हम वो कोई नकारात्मक संख्या नहीं हो सकती। तो इसलिए x बराबर नब्बे ही हमारे लिए सही उत्तर है। और प्रश्न में पूछा गया है कि भुजाएँ ज्ञात करिए, तो जो छोटी भुजा है उसका मान जो है वो नब्बे हो गया और मीटर होगा, क्योंकि सारी ही जो दूरियाँ हैं, जो लंबाई है वो मीटर में नापी गई है। और बड़ी भुजा जो है वो नब्बे से तीस और ज्यादा है, तो इसलिए वो 120 मीटर हो जाएगी। तो इस प्रकार हमने अपना प्रश्न द्विघात समीकरण की मदद से हल कर लिया। आशा है मैंने यहाँ पे आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।